मैं अमिताव बच्चन मेरा जल्म 11 अक्तुबर 1942 में इलाबाद भारत में हुआ था मेरा पूरा नाम अमिताव हरिवांच राय स्रीवास्तो बच्चन है मेरे पिता हरिवांच राय बच्चन एक प्रसिद्ध हिंदी कवी थे और मेरी मा तेजी बच्चन एक सामाजिक कार्य करता थी मुझे एक छोटा भाई भी है इसका नाम है हजिताव बच्चन मेरे अपनी प्रागंबिक शिक्षा नैनी ताल के शेज़ूर कॉलेज में मैं पड़ाई की बाद में मैं डिली विश्ववद्या लाएके किरोडी मल कॉलेज से विज्ञाज में मैं डिगरी हासिल की और उसी छोटी हुमान में मैं अभीने से भी गहरी रूची रखता था संगर्षो का सामना करना पढ़ा जो कि सब आम आद्म को करना पढ़ता है अपने शिक्षा पूरी करने के बाद मुझे अपने करियर में शुरुर अती रूप में काम किया था और एक कलकत्ते में मैं शिपिंग कंपनी में मैं एक कारेकरे के रूप में यानिके एक्जेकुट के रूप में मैं कुछ समय के लिए काम किया था मेरा फ्लिम उद्योग में प्रवेस्ट तुरंत नहीं हुआ था मेरे लेंबेकत और अपरंपरागत लूप के वज़े से कही प्रोडूसर और डारेक्टरों ने मुझे तीखी बात सुनाई थी मेरी फ्लीम इंडेस्ट्री की शुरुवात 1979 में फ्लीम साथ हिंदुस्तानी से हुई इसमें मेरा बहुत चोटा रोल था उसी वक्त मैंने बहुत सारे फ्लीम में चोटा चोटा रोल भी किये थे और दो-तीन साल मेनद करने के बाद 1973 में प्रकाश मेरा निर्जेशित फ्लीम जंजीर आई जिसमें मैं मैं में रोल किया था विचार्शिल और धर्मात्मा पूलिस इंप्रेक्टर विजेख खन्ना का रोल मैंने इस फ्लीम में किया था फ्लीम के सफ़लते के बाद मैं रातो रात फ्लीम इंडिस्टी में हिट हो गया अब देखिए उसी जंजीर फ्लीम का एक सीन जिए जो बहुती हीट हुआ मेरा और प्राण साब का इसमें सहुए हो गए देखिए अब जब तक बैठने को न कहा जाए शराफत से खड़ रहो यह पुलिस स्टेशन है तुमारे बाप का घर नहीं साब आई तक शेर खांसे किसी